हेलो दोस्तों मैं रिशीत आपर डॉट्रेनर एंड वेहवियस्ट मैं आज आपको बताऊंगा कि राइट इज क्या होनी चाहिए डॉट की जब हम डॉट को ट्रेनिंग स्टार्ट करवा सकते हैं उसकी राइज क्या होनी चाहिए तो यह मैं सारा डाटा इस पर दिया हुआ है What is the right age for dog training एक वेसी जब होनी चाहिए डॉट ट्रेनिंग करवाने के लिए तो मैं आपको यह first section में बताऊंगा कि जो तीन महीने से लेकर आठ महीने तक कि जो है एक right age होती है डॉट को ट्रेनिंग करवाने के लिए हम जो है तीन महीन से स्टार्ट ले ले लेते हैं डॉब को ट्र Fr चुक होता है प्रप्त्रण के लिए 8 to 12 months for slow learning age जिसमें हम जो है कि आठ महीने से लेके 12 महीने का जो है semi-adult age में से निकल के वो adult age में चले जाता है उसमें थोड़ा सा उसका जो है learning का जो है process वो slow हो जाता है उसमें बहुत slow processing हो जाती है क्योंकि उसमें ताकत आजाती है उसमें energy आजाती है energy जब release नहीं होती घर के dog की तो वो slow study करता है तो यह है आठ से 12 महीने की जो है age उसमें slow learning age है तीसरा sanction है जो वो है above to 12 months takes even longer time to learn इसमें जो है बहुत ज़्यादा समय लगता है क्योंकि dog adult age में एज को पार कर जाता है कोई dog adult age में होता है कोई उसको पार कर जाता है तो उसमें वो यह नहीं है कि adult age का dog train नहीं होता है 12 महीने से लिए के 14 महीने 3 साल, 4 साल, 5 साल सभी dog train हो सकते हैं बढ़ उसमें उसको समय ज़्यादा लगता है उसको training ज़्यादा समय मांगता है dog क्योंकि वो उसमें हार्मोन जो है ग्रो कर चुके होते हैं जो है adult के और उसमें चरचड़ापन और aggression के बार उसमें उसकी energy release नहीं होती है तो उसमें बहुत ज़्यादा पाबर होती है तो यह है जो है above to above 12 months takes even longer time to learn उस पे बहुत ज़्यादा समय लगाना पड़ता है dog की तो हम जो है सबसे पहले जो section में जा रहे हैं जो है 3-8 month इस age में बहुत ही बढ़िया dog train होता है तीन महीने से लेके चार महीने तक सभी puppy अपने दिमाग को grow कर जाते हैं वो पूरी तरह मतलब जो है वो सीखने के लिए तयार रहते हैं इसमें उसमें excitement होती है सीखने के लिए कि हमने कोई भी command उसको सिखाई वो जढ़ते सीखता है क्लिक करता है उसको 300 repetitions की जरूरत होती है ता उमर के लिए सारी उमर के लिए उसके दिमाग में वो है जो भी हम उसको training करवाते हैं जो भी command वो अपने दिमाग में सेट कर लेता है इसमें बहुत ही ज्यादा है तीन से आडमी है बहुत ही ज्यादा तेजी से वो सीखता है सो यह मेरा वीडियो बनाने का मौटी विए था क्योंकि मुझे हर रोज कितनी कॉल जाती है मेरे क्लाइंट्स की जो मुझसे पूछते हैं कि सर कौन सी एज में हम अपने डॉक को राइट एज में हम ट्रेंड कर सकते हैं तो मेरा यह वीडियो उन्हीं दोस्तों उन बैन भाईयों के लिए है जो यह नहीं जानते थे कि कौन सी एज में हम अपने डॉक को ट्रेंग स्टार्ट करवाएं तो यह आज मेरा वीडियो यही पर खतम हो रहा है तो मैं आप से यह मैं जो है रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि मेरी यह जो वीडियो है उन डोग लवर दोस्तों को आप शेयर जुरूर करिए और जो उन डॉग लवर भैन भाई हो तक ये मेरी वीडियो ये मेरा मैसेज पहुचा दे जिनको ये मालूम नहीं है कि डॉग को कौन सी एज में ट्रेंग किया जाए और जो डॉग रखे हुए हैं और जिनके पास डॉग अभी लेना चाहते हैं और जिनक के पास अभी डॉग हैं वो उनको ये नहीं मालूम है कि कौन सी एज में हम डॉग को ट्रेंग कर सकते हैं तो ये मेरा मैसेज आप प्लीज उन तक पहुचा दिजिए थैंक यू वरी मच